Hello friends, welcome back to my channel yasmeen's kitchen hub. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कम खर्चे में बनने वाली मिठाई की रेसिपी। इस मिठाई की ख़ास बात यह है कि इसे हमने बिना गैस जलाए बनाकर रेडी किया है। ऐसा नहीं है कि हमारी मिठाई खाने में टेस्टी नहीं है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी मिठाई है। कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि इसे आपने घर पर बनाकर रेडी किया है, वो भी इतने कम खर्चे में। इस मिठाई को जो हमने लुक दिया है बिल्कुल मार्केट वाली मिठाई का हमने इसे लुक दिया है। आप इसे जिसे भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ ना करे ऐसा हो ही नहीं सकता। इतनी ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी हमारी मिठाई बनकर रेडी हुई है। चलिए देखते हैं किस तरह से हमने इस मिठाई को बनाकर रेडी किया है। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरा आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पर ले लिया है एक मिक्सिंग बाउल। अब हम इसमें ऐड करेंगे डेसिकेटेड कोकोनट, नारियल का बारूदा या गिरी का बारूदा भी इसे कहा जाता है। मैं यहाँ पर one and half cup desiccated coconut का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे half cup milk powder. Milk powder से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा हमारी मिठाई में, बिल्कुल मार्केट वाली हमारी मिठाई बनकर रेडी होएगी। मिठाई बनाने के लिए मैं चीनी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ पर धागे वाली मिश्री का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये देखिए, ये वाली जो मिश्री आती है मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। इसका हम पीसकर पाउडर बनाकर रेडी कर लेंगे। अगर आपके पास धागे वाली मिश्री नहीं है तो आप यहाँ पर शुगर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिश्री का हमारा पाउडर बनकर रेडी हो चुका है। मैं यहाँ पर फोर टेबल स्पून पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप कोई भी एक कप ले सकते हैं और उसी से आप सभी चीज़ें मेज़र कर लीजिए। ये देखिए, सभी चीज़ें हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ कप टूटी फ्रूटी। अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं है तो आप यहाँ पर ड्राई फ्रूट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट को बारीक चॉप कर कर आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के ले सकते हैं। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, सभी चीज़ें हमारी मिक्स हो चुकी हैं। अब हम यहाँ पर ले लेंगे हाफ कप दूध। ये हमारा नॉर्मल दूध है, ठंडा दूध का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। थोड़ा-थोड़ा दूध ऐड करते हुए हमें इसका डो बनाकर रेडी करना है। अगर आप यहाँ पर दूध का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते हुए हमने इसका सॉफ्ट डो बनाकर रेडी कर लिया है। यहाँ पर हमारा फोर टेबल स्पून दूध का इस्तेमाल हुआ है। जो हमने हाफ कप दूध लिया था उसमें से हमारा टू टेबल स्पून दूध बच गया है। चलते हैं इसे सेट करने के प्रोसेस पर। मैंने यहाँ पर ले ली है एक पॉलीथीन। आप किसी भी पॉलीथीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले आप उसे अच्छे से वॉश कर लीजिए, फिर आप उसे सुखाकर उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से सेट कर लेंगे हम इसे। पॉलीथीन हमारी सेट हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बैटर। अगर आप यहाँ पर पॉलीथीन का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जो एल्यूमिनियम फॉइल आता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हमें इसे हाथों से शेप देना है। आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। मैं इसे ट्रायंगल शेप में बना रही हूँ। ये देखिए कहीं से भी अगर ये आपको टूटता हुआ नज़र आ रहा है तो आप इस तरह से हाथों की हेल्प से उसे सेट करते हुए इसको ट्रायंगल शेप में रेडी कर लीजिए। मैं यहाँ पर इसे ट्रायंगल शेप में रेडी कर रही हूँ। आप इसे किसी भी शेप में बनाकर रेडी कर सकते हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि आपके लिए एक न्यू डिज़ाइन लेकर आऊँ, इसलिए मैं इसे यहाँ पर ट्रायंगल शेप में बनाकर रेडी कर रही हूँ। मिठाई को बनाते समय आपको एक ख़ास बात का ख्याल रखना है कि हमारी मिठाई कहीं से भी टूटी हुई नहीं रहनी चाहिए, नहीं तो हमारी मिठाई अच्छी नहीं बनेगी। आप देख सकते हैं हमारी मिठाई में कितना प्यारा सा ट्रायंगल शेप आ चुका है। अब हम इसे कवर कर लेंगे। जैसा मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, इस तरह से हमें इसे कवर करना है। ये देखिए इस तरह से हमें इसे सॉफ्ट हैंड से कवर कर लेना है। दोनों साइडों को हमें इसकी फोल्ड कर लेना है और इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अच्छे से शेप दे देंगे हम इसे, क्योंकि इसे जब हमने उठाया था तो इस सॉफ्ट होने की वजह से इसका थोड़ा सा शेप ख़राब हो चुका था। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। आप चाहें तो इसे फ्रीज़ में रख सकते हैं, नहीं तो आप इसे आधे घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर भी छोड़ सकते हैं। ये देखिए कितना प्यारा इसमें ट्रायंगल शेप आया है। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी हमारी मिठाई लग रही है। 15 मिनट के बाद हमारी मिठाई अच्छे से सेट हो चुकी है। देखिए कितनी प्यारी सी हमारी मिठाई बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। पीसेस आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े कट कर सकते हैं। आपको मेरे कटिंग करने से ही पता चल रहा हो कितनी ज़्यादा सॉफ्ट हमारी मिठाई बनकर रेडी हुई है। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर किया कीजिए ताकि आपकी कमेंट पढ़कर हमें अच्छा लगे।
आप देख सकते हैं कितनी प्यारी दानेदार हमारी मिठाई बनकर रेडी हुई है। जितनी ज़्यादा हमारी मिठाई देखने में अच्छी है, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। ये देखिए, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना प्यारा सा इसका टेक्सचर आया है। मैं आपको एक पीस तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट हमारी मिठाई बनकर रेडी हुई है। इस पॉइंट पर अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। वीडियो अच्छी लगी हो तो फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।